तो देखो प्यारे बच्चे, इस वाले क्वेश्चन को इसमें कहते हैं एक थिन सर्कुलर सेमीकंडक्टर रिंग है पी क्यू आई, तो ये पी है, ये क्यू है, ये वाई है, आर है, and falling vertically, falling vertical plane vertically in the horizontal magnetic field B as shown in figure. ध्यान देना है, अगर इस क्वेश्चन को सॉल्व करना है तो आंखों से नहीं, थोड़ा सा थ्री डी व्यू है। और यहाँ पे जो वर्टिकल प्लेन है, वर्टिकल ऐसे ये यहाँ पे जो प्लेन मैग्नेटिक फील्ड है वो स्क्रीन के अंदर बाहर है और उसकी डायरेक्शन अंदर की साइड है। तो जब यहाँ से ये गिर रहा है, ये सेमी सर्कल रिंग यहाँ से गिर रहा है ऐसे, ठीक है ना, इस डायरेक्शन में इसको कट कर रहा है, यहाँ से ऐसे वर्टिकली डाउनवर्ड फॉल कर रहा है, इधर अपना फॉल कर रहा है, ठीक है ना, हम सबको पता है ऐसे फॉल कर रहा है। इसका सेंटर यहाँ से ये पॉइंट पी है, ये पॉइंट आर है और ये क्यू है, और ये यहाँ से इसकी रेडियस स्मॉल आर है, ठीक ना, इसकी रेडियस स्मॉल आर। ये बात सबको समझ में आ रहा होगा। तो कहते हैं यहाँ कि potential difference develop across the ring when its speed is v, मतलब पोटेंशियल डिफरेंस कितना डेवलप होगा, और अगर पोटेंशियल डिफरेंस डेवलप होगा और वो कितना होगा और कौन हायर होगा कौन लोअर होगा, ये कैलकुलेट करते हैं। सबसे पहले आपको एक कॉन्सेप्ट पता होगा कि ये जो ज्योमेट्री है इस केस में मोशनल ईएमएफ में ये जो ज्योमेट्री है वो मायने नहीं रखती है, क्योंकि मोशनल ईएमएफ का फार्मूला आप पढ़े होगे, EMF is equal to B V L आप पढ़े होगे कि अगर कोई चीज़ गिरती है तो ये जो बी है और बी मैग्नेटिक फील्ड है, बी उसकी वेलोसिटी है कितने से गिर रही है, और एल जो है सीधा है, इस कर्व इस कर्व से कोई मतलब नहीं है, तो सीधा लेंथ ये वाला लेंथ लूँगा, ठीक है ना, ये वाला लेंथ यहाँ से एल आ जाएगा, this is the straight length, ये वाली लेंथ लेंगे, ठीक है ना। मतलब ये अगर ऐसे शेप का कंडक्टर, ऐसे शेप का कंडक्टर गिरता है, ठीक है ना, ऐसे शेप का कंडक्टर अगर फॉल करता है तो मैं इनिशियल से फाइनल पॉइंट ए और पॉइंट बी से सीधा लेंथ लेना है, इसका ये वाली एल है, दिस इज द एल, सीधा लेंथ, ठीक है ना। तो ये तो ये सीधा लेंथ यहाँ से यहाँ तक कितना हो जाएगा भाई, सीधा लेंथ यहाँ से यहाँ तक टू आर हो जाएगा, दिस इज द एल। तो जो मोशनल ईएमएफ डेवलप होगा, मैग्नेटिक फील्ड भी, वेलोसिटी भी, और यहाँ से टू आर, ये वाली जो है मोशनल ईएमएफ इसमें जो डेवलप होगी B E B V two R, तो बी वी टू आर मतलब ये ऑप्शन सही नहीं है, ये सही नहीं है, ज़ीरो ये भी सही नहीं है, मतलब ये वाली सही है, two B B V R जो है दैट इज़ तुम यहाँ से देख रहे हो थोड़ा सा मैं इसको ऊपर करता हूँ। तो जो मोशनल ईएमएफ डेवलप होगा वो यहाँ से डी ऑप्शन सही है, लेकिन ये भी कहा जा रहा है कि हायर पोटेंशियल होगा। कौन सा यहाँ से हायर पोटेंशियल होगा, आर हायर होगा या पी हायर होगा, ठीक ना। तो इसके लिए तुम्हें एक काम करना है कि अब ये कंडक्टर ऐसे सीधा हो गया, तो जब ये सीधा हो गया तो ये वेलोसिटी यहाँ से भी से गिर रहा है और लेंथ यहाँ से टू आर हो गया, लेंथ एल, और मैग्नेटिक फील्ड यहाँ बोर्ड के अंदर चला गया, ठीक है, और ये पी है और यहाँ से ये आर है। तो इसके लिए क्या करना है तुम्हें, सबसे पहले सोचना है इनके अंदर जो इलेक्ट्रॉन्स है उनमें फोर्स। तो इलेक्ट्रॉनों पर फोर्स क्या होता है, इलेक्ट्रॉनों पर जो फोर्स होता है Q V cross B, positive charge particle पे होता है, लेकिन ये पॉजिटिव चार्ज के लिए लगता है। तो जब इलेक्ट्रॉन होते हैं तो इलेक्ट्रॉन के केस में minus Q negative charge particle के लिए वी क्रॉस बी, मतलब राइट हैंड कर्ल रूल बोलोगे, वेलोसिटी इधर है, वेलोसिटी इधर है और बी बोर्ड के अंदर है। तो तुम अगर तुम देखोगे यहाँ से बी क्रॉस बी करोगे तो जो फोर्स आएगा वो इधर को लगेगा, लेकिन पॉजिटिव चार्ज रहते तो इधर का लगेगा, ठीक है ना। इधर को मतलब बोले तो लेफ्ट से राइट, लेकिन निगेटिव साइन की वजह से जो इलेक्ट्रॉन है उन पे जो फोर्स लगेगा वो उस फोर्स की जो डायरेक्शन है, दिमाग लगा के समझना, उस फोर्स की डायरेक्शन ऐसे लगेगा फोर्स। तो this is the force feel by the electron. तो इस डायरेक्शन में जो इलेक्ट्रॉन है वो फोर्स फील करेंगे। तो जब इस डायरेक्शन में इलेक्ट्रॉन फोर इलेक्ट्रॉनों पर इधर को फोर्स लगेगा तो सारे फ्री इलेक्ट्रॉन इधर मूव कराएंगे और ये जो टर्मिनल है वो लेस डिफिशियंसी ऑफ इलेक्ट्रॉन हो जाएगा, ये मेजोरिटी ऑफ इलेक्ट्रॉन हो जाएगा। तो कुल मिला के तुम यहाँ देखोगे तो ये प्लस ये जो है potential of R is greater than potential of point B. तो आर पॉजिटिव हायर पोटेंशियल हो जाएगा, आर इज हाई और जो पी है वो लोअर पोटेंशियल हो जाएगा, ठीक है ना। एक बार मैंने ये इक्वेशन लगाया इलेक्ट्रॉनों पर और उसके बाद इलेक्ट्रॉन मूव करना स्टार्ट किए और जाके यहाँ एक्यूमुलेट एक्यूमुलेट हो जाएंगे, तो यहाँ डिफिशियंसी एक्सेस हो जाएंगे और यहाँ लेस हो जाएंगे तो ये प्लस हो जाएगा। तो आई होप कि अच्छे से एक्सप्लेन किया हूँ, डेप्थ में जाके आपको समझ में आया होगा। Bye bye.